अमीर डैडी की सलाह ये थी कि माइक और मैं खुद को तैयार करें। कई कॉरपोरेशन भी ऐसा ही करते हैं। वे बिजनेस स्कूल से निकले युवा प्रतिभाशाली विद्यार्थी को लेते हैं और उसे इस तरह तैयार करते हैं ताकि एक दिन वह कंपनी की जिम्मेदारी संभाल ले। इसलिए ये प्रतिभाशाली युवा कर्मचारी किसी एक विभाग के विशेषज्ञ नहीं बनते हैं। उन्हें कारोबारी तंत्रों के सारे पहलू सिखाने के लिए एक विभाग से दूसरे विभाग में पहुंचाया जाता है। अमीर लोग अक्सर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह तैयार करते हैं। ऐसा करने से उनके बच्चे कारोबार के संचालन का पूरा ज्ञान हासिल कर लेते हैं और यह जानकारी भी हासिल कर लेते हैं कि विभिन्न विभागों का परस्पर आपसी संबंध कैसा होता है। द्वितीय विश्व युद्ध की पीढ़ी एक कंपनी की नौकरी छोड़कर दूसरी कंपनी में जाने को बुरा मानती थी। आज इसे चतुराई माना जाता है। चूंकि लोग योग्यताओं में ज़्यादा विशेषज्ञता हासिल करने के बजाय एक कंपनी से दूसरी कंपनी में कूदना चाहते हैं, तो क्यों ना कमाने के बजाय ज़्यादा सीखने की इच्छा रखें। हो सकता है कि अल्पकाल में आपकी कमाई कम हो, लेकिन लंबे समय में इससे बहुत फ़ायदा होगा। बिक्री और मार्केटिंग सबसे महत्वपूर्ण विशेषज्ञतापूर्ण योग्यताएं हैं। बेचने की योग्यता ही व्यक्तिगत सफलता की बुनियादी योग्यता है, इसलिए आपको सामने वाले के साथ संप्रेषण में कुशल होना चाहिए, चाहे वह ग्राहक हो, कर्मचारी हो, boss हो, जीवन साथी हो या संतान हो। लिखने, बोलने और सौदेबाजी करने जैसी संवाद योग्यताएं सफल जीवन के लिए अनिवार्य हैं। ये वे योग्यताएं हैं जिन पर मैं लगातार काम करता हूं और अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए कोर्स में भाग लेता हूं या शैक्षणिक संसाधन खरीदता हूं। रिच डैड के सलाहकार और बेहतरीन मित्र Blair Singer बिक्री पर हमारे टीम विशेषज्ञ इस बात को मेरे दिमाग में तीस साल से घुसा रहे हैं, बिक्री मतलब आमदनी। बेचने की अपनी शक्तियों को संप्रेषित करने और सही जगह बनाने की आपकी योग्यता आपकी सफलता पर सीधे प्रभाव डालती है। जैसा मैं बता चुका हूँ, मेरे शिक्षित डैडी जितने ज़्यादा सक्षम बनते गए, वे उतनी ही ज़्यादा कड़ी मेहनत करते गए। वे जितने ज़्यादा विशेषज्ञ बने, जाल में उतने ही ज़्यादा फंसते गए, हालांकि उनकी तनख्वाह बढ़ी, लेकिन उनके विकल्प कम होते चले गए। जब उन्हें सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया, तब जाकर उन्हें पता चला कि पेशेवर दृष्टि से वे दरअसल कितने असुरक्षित थे। ये पेशेवर खिलाड़ियों जैसा होता है, जो अचानक चोटिल हो जाते हैं या खेलने के लिहाज से उनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है। उनकी ऊंची आमदनी वाली स्थिति चली जाती है और उनके पास निर्भर होने के लिए बहुत कम योग्यताएं ही होती हैं।
मैं सोचता हूँ कि इसीलिए मेरे शिक्षित डैडी बाद में यूनियनों के इतने बड़े समर्थक बने। उन्हें एहसास हो गया था कि यूनियन की वजह से वे कितने फ़ायदे में रहते। अमीर डैडी ने माइक और मुझे बहुत सारी चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत जानने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने हमें प्रोत्साहित किया कि हम अपने से ज़्यादा चतुर लोगों के साथ काम करें और स्मार्ट लोगों से एक टीम के रूप में काम कराएँ। आज इसे पेशेवर विशेषज्ञताओं की सिनर्जी या समन्वय कहा जाता। आज मैं कई पूर्व स्कूल टीचर्स से मिलता हूँ जो हर साल लाखों डॉलर कमा रहे हैं। वे इतना ज़्यादा इसलिए कमाते हैं क्योंकि उनमें अपने क्षेत्र की विशेषज्ञतापूर्ण योग्यताएँ होने के साथ साथ दूसरी योग्यताएँ भी हैं। वे पढ़ा सकते हैं, साथ ही बेच सकते हैं और मार्केटिंग भी कर सकते हैं। मैं बेचने और मार्केटिंग से ज़्यादा महत्वपूर्ण किसी योग्यता के बारे में नहीं जानता। बेचने और मार्केटिंग की योग्यताएँ ज़्यादातर लोगों को मुश्किल इसलिए लगती हैं क्योंकि इन कामों में मूलतः अस्वीकृति का डर शामिल होता है। आप संवाद करने, सौदेबाजी करने और अस्वीकृति के डर से उबरने में जितने बेहतर होते हैं, जीवन उतना ही ज़्यादा आसान होगा। बेस्ट सेलिंग लेखिका बनने की इच्छा रखने वाली उस रिपोर्टर को मैंने जो सलाह दी थी, वही सलाह मैं आज हर व्यक्ति को देता हूँ। तकनीकी विशेषज्ञ बनने के अपने लाभ और हानियाँ होती हैं। मेरे कुछ दोस्त प्रतिभाशाली तो हैं, लेकिन वे दूसरों के साथ प्रभावी ढंग से संवाद नहीं कर पाते हैं। इसके फलस्वरूप उनकी आमदनी बहुत कम है। मैं उन्हें सलाह देता हूँ कि वे कुछ खर्च करके साल भर तक बेचने की कला सीख लें। इससे भले ही उनकी कमाई ना बढ़े, लेकिन उनकी संवाद योग्यताएँ तो बेहतर हो जाएँगी। और यह अनमोल है। अच्छे सीखने वाले, बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले के अलावा हमें अच्छे विद्यार्थी और अच्छे शिक्षक बनने की ज़रूरत भी है। सचमुच अमीर बनने के लिए हमें पाने के साथ साथ देने की भी ज़रूरत है। वित्तीय या पेशेवर संघर्ष के मामलों में अक्सर देने और लेने का अभाव होता है। मैं कई लोगों को जानता हूँ जो इसलिए गरीब हैं क्योंकि वे ना तो अच्छे विद्यार्थी हैं, ना ही अच्छे शिक्षक। मेरे दोनों डैडी उदार थे। दोनों में ही पहले देने की आदत थी। सिखाना उनका देने का एक तरीका था। वे जितना ज़्यादा देते थे, उन्हें उतना ही ज़्यादा मिलता था। पैसे देने के मामले में ज़रूर उन दोनों में बड़ा भारी अंतर था। मेरे अमीर डैडी बहुत से पैसे दान करते थे। वे अपने चर्च को, अपनी परोपकारी संस्थाओं को और अपने फाउंडेशन को पैसे देते थे। वे जानते थे कि पैसा पाने के लिए आपको पैसा देना होता है। पैसा देना ज़्यादातर अमीर परिवारों का रहस्य है। रॉकेफेलर फाउंडेशन और फोर्ड फाउंडेशन जैसे संगठन इसी तरह बने हैं। ये संगठन इस तरह बनाए गए हैं ताकि वे अपनी दौलत बढ़ाते रहें और अनंत काल तक बांटते रहें।
मेरे शिक्षित डैडी हमेशा कहते थे, जब मेरे पास थोड़ा अतिरिक्त पैसा आएगा, तब मैं उसे दान में दूंगा। समस्या ये थी कि कभी कोई अतिरिक्त पैसा आया ही नहीं, इसलिए वे ज़्यादा पैसे लाने के लिए ज़्यादा मेहनत से काम करते रहे। वे धन के सबसे महत्वपूर्ण नियम को भूल गए थे, दो और आपको मिल जाएगा। इसके बजाय वे इस बात में यकीन करते थे, पाओ और फिर आप दोगे। निष्कर्ष में मैं यही कहना चाहता हूं कि मैं अंततः दोनों डैडियों जैसा बन गया। मेरा एक हिस्सा कट्टर पूंजीपति का है, जो पैसे से पैसे बनाने के खेल से प्रेम करता है। दूसरा हिस्सा सामाजिक रूप से जिम्मेदार शिक्षक का है, जो गरीबों और अमीरों के बीच लगातार बढ़ती खाई के बारे में बहुत ज़्यादा चिंतित है। इस बढ़ती हुई खाई के लिए मैं मूल रूप से दकियानूसी शिक्षा तंत्र को जिम्मेदार मानता हूँ।